नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कटिहार जोगबनी रेलखंड पर इलेक्ट्रिक ट्रेनों की शुरुआत होने जा रही है और ये कब से शुरुआत होने जा रही है इसी पर इस वीडियो में बात करेंगे। और पहले कौन-कौन सी ट्रेन में electric locomotive लगा करके ट्रेन को जो है वो चलाया जाएगा इस पर भी बात करेंगे। और साथ ही ये भी बात करेंगे कि क्या कटिहार पटना इंटरसिटी का भी एक्सटेंशन होगा या फिर कटिहार अमृतसर अमरपाली का भी एक्सटेंशन एक्सटेंशन जो है वो जोगबनी तक होगा या नहीं, तो इस पर बात करेंगे पूरी डिटेल में। और बड़ी अपडेट आ रही है, यानी कि 1 March से electric locomotive के साथ ट्रेन जो है वो चलने वाली है कटिहार जोगबनी रेलखंड पर, जिसको लेकर पूरी तैयारी की गई है। तो वीडियो पर बने रहिए एंड तक। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आनंद विहार जोगबनी seemanchal express के बारे में। तो कल से यानी कि 1 March से ये electric locomotive के साथ कटिहार से जोगबनी पहुंचेगी। और दूसरी जो ट्रेन है वो है चितपुर कोलकाता एक्सप्रेस, इसमें भी कल से electric locomotive की शुरुआत जो है वो होने वाली है। बाकी बचे ट्रेनों में आगे होगा, लेकिन अभी फ़िलहाल जो अपडेट है वो दो ट्रेनों को लेकर है कि electric locomotive के साथ कल से इसकी शुरुआत जो है वो होने जा रही है। अगर बात करें कटिहार पटना इंटरसिटी की तो अभी एक्सटेंशन जो है उसका संभव नहीं है, क्योंकि फॉरबिसगंज में प्लेटफॉर्म जो है वो नहीं बने हैं और साथ ही जोगबनी में भी प्लेटफॉर्म की कमी है, 3 नंबर प्लेटफॉर्म पर काम चल रहा है, तो इसको लेकर। और दूसरी जो ट्रेन है वो कटिहार अमृतसर अमरपाली एक्सप्रेस, तो उसका भी एक्सटेंशन जो है अभी मुश्किल ही लग रहा है, क्योंकि प्लेटफॉर्म की कमी है इस रूट में, क्योंकि फॉरबिसगंज का प्लेटफॉर्म नंबर 3 और 4 कंप्लीट न होना होना और 2 नंबर पर काम जो है वो किया जा रहा है। तो प्लेटफॉर्म की कमी को देखते हुए अभी ये ट्रेनें जो है एक्सटेंशन इसका अभी मुश्किल लग रहा है। और बाकी फॉरबिसगंज से सहरसा के बीच भी ट्रेन जो है अभी शुरुआत हुई नहीं है, तो इसको लेकर प्लेटफॉर्म की ज़रूरत रहेगी फॉरबिसगंज में, जिस पर काम जो है वो किया जा रहा है तेज़ गति से। तो आने वाले दिनों में ये भी आपको संभव दिखेगा। लेकिन अभी जो बड़ी अपडेट है वो ये है कि कल से आपको सीमांचल और chitpur express जो वो इलेक्ट्रिक लोको के साथ आपको दिखाई पड़ने वाली है फॉरबिसगंज या फिर जोगबनी इस रेलखंड पर। तो एक लंबे इंतज़ार के बाद फाइनली जो है वो इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट है और ट्रेन जो है वो कल से शुरुआत होने जा रही है। तो बहुत ही बड़ी अपडेट, फाइनली ट्रेन जो है वो शुरू होने जा रही है। तो आप कितना उत्सुक थे इसको लेकर, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।